पश्चिम बंगाल में शायद ही ऐसी कोई रामनवमी बीती हो जब किसी न किसी इलाके में दंगे न भड़के हों। आमतौर पर बीते कुछ सालों से वहां धार्मिक जुलूस दंगे की वजह बन जाते हैं। ममता बनर्जी इस पर इतिहास से सबक लेती नजर आ रही हैं। पश्चिम बंगाल पुलिस दंगों को रोकने के लिए पहले ही हाई अलर्ट पर है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हिंदू जागरण मंच राज्य के सभी जिलों में वार्ड और पंचायत स्तर पर करीब पांच हजार धार्मिक जुलूस निकालने की तैयारी में है। आर एस एस से संबद्ध संगठन ने बारासात, सिलीगुड़ी और कोलकाता के बड़ा बाजार में बड़े जुलूस निकालने की योजना तैयार की है। इसे देखकर पश्चिम बंगाल पुलिस हाई अलर्ट पर है। वहीं हुगली, हावड़ा, उत्तर और दक्षिण दिनाजपुर, आसनसोल और बैरकपुर में जिला प्रशासन भी अलर्ट पर है। ये ऐसे इलाके हैं जहां रामनवमी उत्सव के दौरान बीते साल सांप्रदायिक हिंसा भड़की थी। पश्चिम बंगाल पुलिस ने कहा है कि कानून व्यवस्था का उल्लंघन करने वाले किसी भी शख्स से सख्ती के साथ निपटा जाएगा। वहीं बंगाल पुलिस जुलूस की मॉनिटरिंग भी करेगी। जुलूस के दौरान हथियारों के सार्वजनिक प्रदर्शन की परमिशन नहीं दी जाएगी। कुछ पारंपरिक समूहों और अखाड़ों को शस्त्र पूजन की इजाजत दी गई है, लेकिन इसकी वीडियोग्राफी की जाएगी। आपको खबर हो कि विश्व हिंदू परिषद भी एक बड़ा जुलूस निकाल रहा है जिसमें लाखों लोग उमड़ सकते हैं। वहीं हर रामनवमी को पश्चिम बंगाल के अंदर होने वाले दंगों को लेकर ममता बनर्जी के आलोचक कहते हैं कि ममता का दंगों को लेकर रवैया ऐसा है जो विपक्ष को आरोप लगाने का दांव देता रहा है।